प्रिये चात्रों नमस्कार आज हम आपको जो प्रश्ण बत्ता रहे हैं वह प्राश्णों SSC की परिक्षा में 2009 में आ चुका है तो देखिए आज का प्रश्ण है 120 मजदूर किसी कारे को 15 दिन में समाप्त कर सकते हैं इसी कारे को 10 दिन में समाप्त कराने है तो कितने मजदूर लगाने होगे कहने करता पर यह है एक कोई काम है जिस काम को 120 मजदूर जो है वो 15 दिन में करते हैं अब आपका मन यह है कि यह कारे 15 दिन के इस्थान पर 10 दिन में हो जाई तो आपको कितने मजदूर लगाने होगे यह ग्यात करना है तो देखे इस प्रकार के प्रश्णों को हल करने के लिए सबसे पहले तो ऐसा होता है कि जिस चीज का आंसर निकालना होता है वो सबसे सीदे हाथ की तरव लिखते हैं तो हमें इसमें मजदूर निकालने हैं तो मजदूर तो लिख लेंगे यहां पर और एक हमारे दिन दिये हुए हैं दिन लिख लेंगे यहां पर के लिख लिए अब वो 15 दिन के अंदर 120 मलब काम करते हैं यह 120 बीरद दिन तो दिन के नंचे दिन लिख लेंगे और इस्ः संकत संबनित ढब जो है वो वह हो लिए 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 मुत ये हम35, हम्हादा अच्छ यह है हम यह मुत यह उद्धे करना चाहते sekali है इस काम को अगर हम 10 दिन पूरा कराना चाहते है तो कितने मुत दूर लगाने पड़ेंगि तो 10 दिन तो यह लिए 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 होता है कभी उल्टानपात का होता है दिन और मर्दूर में या मर्दूर और दिन में उल्टानपात होता है क्लिया अब यह कैसे परचानेंगे इसके वारे मैं मैं आपको पहले कई बात बात बता चुके हैं आज दौरा से फिर बताए देती कि यहां पर कौंसी संख्या लिखिये है इस से कुल मत्तल नहीं है। आप मन में यह कल पना किजिए कि आपको काम जो है कुब कम दिन में कराना है। तो कम दिन में कराने के लिए मजदूर कितने लगाने पड़ेंगे ज्यादा मतब दिन तो कम हो रहे हैं और मजदूर ज्यादा हो रहे हैं या आप ज्यादा दिन में काम कराना चाहते हैं तो मजदूर कितने लगाने पड़ेंगे कम मजदूर ज्यादा हो रहे हैं दिन कम लग तो ज्यादा कप्रा खरीदेंगे ज्यादा मीटर कप्रा खरीदेंगे कप्रा ज्यादा मीटर खरीदा तो आपको पैसे वी ज्यादा देने पड़ेंगे कम मीटर कप्रा खरीदेंगे आपको कम पैसे देने पड़ेंगे तो इस प्रकार से मालूम पड़ते हैं तो यह हमारा उ चाहते हैं तो ज्यादा मुद्दू लगाने पड़ेंगे और ज्यादा दिन में कराना चाहते हैं तो कम मुद्दू लगाने पड़ेंगे ठीक है अब यह चाहिए उल्टे अनपात का सवाल हो इस पर तो लाश्ट की जो जिसके इमान निकालना होता है इस पर तो तीर का नसान जो लगाते हैं वो ऐसा लगा लेती है और बकायाओं में अगर उल्टान पात होता है तो तीर करसा ऐसे लगा दिया जाता है उल्टान पात के लिए और सीधा होता है तो ऐसे लगा दिया जाता है अगर सीधान पात का सवाल है तो अब इस तीर का मतलब क्या है इस तीर का तो यह संख्या पहले लिखी जाएगी, यह बाद में लिखी जाएगी, और तीर ऐसे लगा हुआ है, इसका तो यह संख्या पहले लिखी जाएगी, यह संख्या बाद में लिखी जाएगी, तो यहां कई चूंकि तीर ऐसे लगा हुआ है, इसलिए यहां पर तो लिखेंगे हम दसन पंद्रह तो आपको इस से यह प्राप्त ओगया कि 10 वाले पदाूं का गढ़न sequel अन्दर वाले पद्रधा वालबर है इसका मतद दस एक्स बराबर जाएगा पंद्रह गढ़ाट 120 अब X का मान निकालना है तो X का मान निकालना है तो 10 जो है एक इसके आरफ असके हर में चले जाएंगे तो X बराबर हो जाएगा पंद्रे गुणाई 120 बटे 10 इस 10 से काटेंगे तो 12 अजहा पराप्त हो जाएगे और एक यहाप राप्त होगा हर का एक प्राया लिखा नहीं जाता है अब यहां पे अंस में कितने बचे पंदर गुना बार है और पंदर बार गुना करेंगे तो आपका आजा गए 180 और एकस क्या माला आपको एक मजदूर चाहिए पता है 180 मजदूर चाहिए तो लिख दिया हमने करेंगे 10 दिन में कार्य पूरा कराने के लिए 180 मुझदूर लगाने हो गई अब विकल्प में देख component yeah ठो हम लिक देंगे 25 स्क्राइँ बस क्लियर उस संब का करमारा प्राशु क्रिश्म पूरा हो जाता है अगली मारको युर न mute परत्त लाएंगे आपके दिलिमाश का